हेलो दोस्तों, हिंदी एंड वाई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तों क्या आपके मोबाईल का वॉलियम बहुती कम हो चुका है आपने जब नया मोबाईल खरिदा था तो वॉलियम की आवाज बहुती अच्छी थी लेकिन जैसे जैसे आपका फोन पुराना होता गया मोबाईल का जो साउंड है, जो स्पिकर है धिरे धिरे स्लो होता गया यानि जब भी आप कोई वीडियो देखते हैं, कोई गाना सुनते हैं जी हाँ दोस्तों, अगर आपके मोबाईल का वॉलियम बहुती कम बचता है तो आप इस ट्रिक को एक बार जरूर से ट्राइ कीजिए आपका मोबाईल का जो स्पिकर है वो बहुती तेज बज़ेगा और आप वॉलियम को काफी हद तक बढ़ा भी सकते हैं तो अगर आप इस ट्रिक को सीखना चाते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो यहाँ पर किलिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकोन को दबा कर आल पर सेट कर दीजिए ताके आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकिशन सबसे पहले आपको मिल जाए इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और कमेंट में मुझे बताना है कि आप कौन से गाउ कौन सी सीटी से है इतना काम करने के बाद दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आप अपने मोबाइल के वॉलियम साउंड को बढ़ा सकते हैं तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको इस एप्लिकेशन को डाउनलोड करना है इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसे ओपन करने के बाद आप से कुछ पर्मीशन मांगेगा आपको ठीक तरह से पर्मीशन को अलाउग कर देना है इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा यहाँ पर दोस्तो आपको सेटिंग क्या करना है उससे पहले कुछ जरूरी बाते मैं आपको बता दू अगर दोस्तो आपके मोबाईल का वॉलियम बहुती कम बज़रा है तो ही आप इस ट्रीक को यूज़ कीजिए अगर आपके मोबाईल का वॉलियम अच्छा खासा है पहले से तेज बज़ता है तो आप इस ट्रीक को यूज़ मत कीजिए नहीं तो दोस्तो यह एप्लिकेशन आपके स्पीकर को खराब कर देगा आपका मोबाईल डेमेज भी हो सकता है यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से सेटिंग करना होगी जी हाँ दोस्तो नहीं तो यह एप्लिकेशन आपके स्पीकर को डेमेज कर देगा अगर आपका फोन पुराना है बहुत स्लो बज़ रहे तो ही आप इस ट्रीक को यूज़ कीजिए और वीडियो को ध्यान से देखिए जिस तरह से सेटिंग मैं आपको बताऊंगा उसी तरह से आपको इसके अंदर सेटिंग करना है ठीके तो सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग पर किलिक करना है इसके बाद दोस्तो आपको एड़ शो होगी देखने के लिए मिल जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने हिसाब से ध्यान रखते हुए कि आपके मुबाइल का speaker कितना slow बज रहा है उस हिसाब से यहाँ पर आपको set करना है यानि कि आप शुरुवात में 90% पर इसे set कर देंगे तो हो सकता है आपके मुबाइल का speaker खराब हो जाए आपका मुबाइल डेमेज हो जाए जी हाँ दोस्तों यह application की warning है कि आप इसके अंदर ठीक तरह से setting कीजिए ठीक है यह set करने के बाद दोस्तों अगर आप back आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ option दिखाई देंगे आप देखेंगे दोस्तों आप धीरे धीरे बढ़ा कर अपने mobile में volume कोई गाना या कोई video पिले करके देखिए कि आवाज ठीक तरह से आ रही है या नहीं दोस्तों मेरा जो phone है वो बिलकुल new है मैंने अभी कुछ दिन पहले इसे खरीदा है तो मैं इस application को अपने phone में use नहीं करने वाला है नहीं तो दोस्तों मेरे mobile का speaker है वो फट सकता है क्योंकि मेरे mobile का speaker पहले से बहुती जाधा तेज बचता है तो इसे दोस्तों आप तभी use क कीजिए अगर आपके phone का speaker बहुती slow बज रहा है volume बहुती जाधा down हो चुका है तो आप इसे try कीजिए और धीरे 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 धोस्तों यहा पर बुष्ट का जो option है उसे आगे ले जाईए और चेक कीजिए कि volume बढ़ा या नहीं इस तरह से दोस्तों आप अपने mobile के volume को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो सबसे पहले इस वीडियो को WhatsApp Facebook पर अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए ताके वो भी अपने mobile के speaker को काफी तेस कर सके वीडियो को like जरूर कीजिए अगर आप channel पर नए हैं तो यहाँ पर click करके channel को subscribe कर लीजिए साथ में bell icon को दबा कर all पर set कर दीजिए ताके जब भी मैं इसी तरह की videos upload करूँ तो इसकी notification सबसे पहले आपको मिल जाए इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और comment में मुझे बताना है कि आप कौन से city कौन से गाउ से हैं एक comment जरूर कीजिए तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए ठैंक यू